हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे UPSC CSE prelims 2022 में हिस्ट्री से कितने क्वेश्चंस देखने को मिले और उन क्वेश्चंस का सोर्स क्या था, किस किताब से क्वेश्चन पूछे गए और किस तरह से आपको फर्दर अपनी तैयारी को करना है। पहले क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि योग वशिष्ठ जो किताब है उसे फारसी भाषा में निजामुद्दीन पानीपति के द्वारा किनके रायन में, यानी किनके कार्यकाल के अंदर या किस राजा के शासनकाल में ट्रांसलेट किया गया था फारसी में। ये क्वेश्चन डिफिकल्ट था सभी के लिए। अब इसके ऑप्शंस ध्यान से देखिए, अकबर, हुमायूं, शाहजहां और औरंगजेब। आपको पता होगा कि ट्रांसलेशन का कार्य खासकर फारसी भाषाओं में अकबर ने किया है। अकबर ने काफ़ी सारी किताबों को ट्रांसलेट करवाया, जैसे आपके जो भी हिंदू के धार्मिक ग्रंथ हो गए, जैसे महाभारत का रज़मनामा में, आ, फैजी के द्वारा भी उपनिषदों वगैरह उपनिषदों का भी ट्रांसलेशन देखने को मिला। इस तरह की बहुत सारी किताबें जैसे लीलावती वगैरह भी ट्रांसलेट करवाई गई है। अब ये मैंने सेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी का स्क्रीनशॉट लगाया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं Akbar commission the translation of many Sanskrit works into Persian, यानी अकबर ने बहुत सारी संस्कृत किताबों को फारसी में अनुवाद कराया। एक मकतब खाना इस्टेब्लिश किया गया था फतेहपुर सीकरी में, इसी पर्पस के लिए, इसी काम के लिए। और मकतब खाना में महाभारत, रामायण, लीलावती और योग वशिष्ठ जैसी कुछ किताबों का, कुछ संस्कृत फेमस किताबों का ट्रांसलेशन करवाया गया। अगर आप इन जो एनसीईआरटी में जो साइड में बॉक्स के अंदर जो चीज़ें दी जाती हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानी जाती है और आज यहाँ से ये प्रूव हो गया। आगे ये भी लिखा गया है कि रज़मनामा का जो कि महाभारत है उसका फारसी में ट्रांसलेशन किया गया था। इसके अलावा मैं आपको कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी बता देता हूँ। दारा शिकोह जो कि शाहजहाँ के बड़े बेटे थे, उनके टाइम पे भी बहुत सारी हिंदू की धार्मिक किताबों का फारसी में अनुवाद देखने को मिला। जैसे उपनिषदों का अनुवाद उन्होंने सिर्रे अकबर के नाम से करवाया था। ये भी एक्स्ट्रा इन्फो आप याद रख सकते हैं। तो इससे आपको ये लर्निंग मिलती है कि एनसीईआरटी के बॉक्स को, ये क्लास सेवेंथ की न्यू एनसीईआरटी है, उस, उसके हिस्ट्री बुक है, आपको बिल्कुल भी बॉक्सेस को इग्नोर नहीं करना है और ध्यान से पढ़ना है। नेक्स्ट पेज में देखते हैं कौन सा क्वेश्चन था। आपसे पूछा गया है संगम लिटरेचर में कौन सा कथन सही है। ओके, और पहला ऑप्शन है Sangam poems are devoid of any reference to material culture. Sangam जो कविताएं हैं उसमें किसी प्रकार के मेटेरियल कल्चर का उल्लेख देखने को नहीं मिलता है, पहला है। दूसरा आपसे बोला गया है सोशल क्लासिफिकेशन वर्णा का संगम पोएट्स को मालूम था। तीसरा ऑप्शन है Sangam poems have no reference to warrior ethic. और चौथा ऑप्शन है Sangam literature refers to magical forces as irrational. मैं आपको बता दूं, फर्स्ट यहाँ पे जो फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ, ये चा-, ये तीनों स्टेटमेंट गलत है और सेकंड वाला सही है। यहाँ पे तो मैंने अलेवेंथ क्लास की तमिलनाडु बुक का स्क्रीनशॉट लगाया है।
हालांकि ये चीज़ आपको एनसीईआरटी में भी मिल जाएगी। संगम सोसाइटी बहुत सारे कैटेगरीज में डिवाइडेड थी, जैसे जो आपकी बुक है तोलकाप्पियम, उसमें भी फोर कास्टेज का उल्लेख देखने को मिलता है। चार प्रकार के कास्ट का उल्लेख देखने को मिलता है, जिनके नाम है Arasar, Anthanar, Vanigar and Vellalar. Sorry for my, uh, pronunciation अगर ये मैंने गलत पढ़ा है तो, बट ये चार क्लासिफिकेशंस देखने को मिलती हैं। और इस क्वेश्चन को एलिमिनेशन से करने की कोशिश करते हैं। अगर आपने संगम सोसाइटी को पढ़ा होगा जो कि तमिल, अ, तमिल हिस्ट्री के अंदर आता है, और ये आपको जब आप साउथ इंडिया की हिस्ट्री पढ़ेंगे तो उसमें काफ़ी चीज़ें इसके बारे में दिल-, दी गई जाती हैं। संगम पोएम्स में मटेरियल कल्चर की बात की जाती है, तो ऐसा नहीं है कि मटेरियल कल्चर के बारे में कुछ भी नहीं बोला गया है। और तीसरा जो ऑप्शन था संगम पोएम्स में वॉरियर एथिक के बारे में भी बताया गया है, तो ये भी गलत हो जाता है। और चौथा ऑप्शन मैजिकल फोर्सेज की भी बात इन्होंने की थी। ओके, नेक्स्ट पेज में देखते हैं कौन सा क्वेश्चन था। ओके, ये भी CSE 2022 का क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको किंग दी गई थी और डायनेस्टी से मैच करने के लिए कहा गया था। पहला ऑप्शन था नन्नुक, चंदेल, जयशक्ति, परमार, नागभट सेकंड, गुर्जर प्रतिहार, भोज राष्ट्रकूट। ये क्वेश्चन डिफिकल्ट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि यहाँ पे आपको ऑप्शंस इस तरह से देखने को मिल रहे हैं, जो कि ये UPSC ने नया, नई टेक्निक अपनाई थी, none of the above, only one pair, only two pair, all three pairs. Okay, so अगर आपको इसमें चीज़ें पता है कि कौन-कौन सी, अ, डायनेस्टीज कौन किन किन, अ, किंग्स के द्वारा, अ, रूलर थे, तो फिर आप इसे सॉल्व कर पाएंगे। अदरवाइज ये काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन माना जाएगा। तो ये जो मैंने लिया आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, जो नन्नुक, नन्नुक जो किंग थे ये चंदेल डायनेस्टी के फाउंडर थे। तो ये तो माना ही जाता है कि आप इंपॉर्टेंट डायनेस्टी जो है उनके फाउंडर को के नाम एटलीस्ट याद रखें। आगे आपसे बोला गया जय शक्ति। जय शक्ति भी चंदेल डायनेस्टी के काफ़ी फेमस रूलर थे। नागभट्ट या नागभट्ट सेकेंड ये प्रतिहार डायनेस्टी के फेमस रूलर थे। उसके आगे जो भोज, ये तो परमार डायनेस्टी के थे, भोज परमार ये काफ़ी फेमस नाम है, आपने सुना भी होगा, राइट। तो यहाँ पे ये सोर्स क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन के लिए जो मुझे सबसे अच्छा सोर्स लगा वो पूनम दलाल दहिया मैम की जो बुक आती है, मैंने उसका स्क्रीनशॉट भी लगाया रेफरेंस पर्पस के लिए, आप इसे चाहें तो पढ़ भी सकते हैं। जैसे भोज डायनेस्टी के अंदर या चंदेल के अंदर देखिए नन्नुक, जय शक्ति या फिर विजय शक्ति, ये सारे नाम आपको यहाँ पे दे दिए गए हैं और उनसे इंपॉर्टेंट चीज़ें भी दे दी गई हैं। जैसे नन्नुक चंदेल डायनेस्टी के फाउंडर, जय शक्ति, विजय शक्ति, ओके, और इंस्क्रिप्शन भी यहाँ पे मेंशन था। बट अगेन ये चीज़ें काफ़ी डिफिकल्ट हो जाती हैं, बट मैं हमेशा बोलता हूँ कि इंपॉर्टेंट किंग्स, आ, पिछले साल भी CSE 2020 में भी क्वेश्चन पूछा गया, 2021 में भी, वो सारे मैं भी आपको सवाल करवाऊंगा। बट इनसे, इन सवालों को करने के बाद जैसे मेडिवल डायनेस्टी यानी जो टेंथ सेंचुरी ट्वेल्थ सेंचुरी के आसपास जो फ्लरिश हुई थी इंडिया में, उन डायनेस्टीज पर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन बनने लगे हैं, तो वो आपको ध्यान में लेकर के चलना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उससे पहले एक सेकेंड इसका आंसर मैं आपको बता दूं। इसमें जो पूछा गया था, यस, तो आप समझ गए होंगे इसका आंसर। तो नन्नुक चंदेल डायनेस्टी से थे या नहीं, यहाँ पे आप पढ़ लीजिए, नन्नुक तो चंदेल डायनेस्टी के फाउंडर ही थे, यानी कि ये सही हो रहा है ऑप्शन फर्स्ट। और इसके बाद आपको बोला गया जय शक्ति परमार, तो जय शक्ति चंदेल के थे, और सेकेंड वाला गलत है, फर्स्ट सही है। और थर्ड में बोला गया था नागभट सेकेंड गुर्जर प्रतिहार, तो ये आ, बिल्कुल सही है। और भोज राष्ट्रकूट के थे क्या? नहीं, भोज तो प्रतिहार डायनेस्टी के थे। तो यहाँ पे ओनली टू पेयर सही है, दो गलत है, फर्स्ट और फोर्थ, सॉरी सेकंड और फोर्थ गलत है और फर्स्ट और थर्ड सही है। तो ये चीज़ें मैंने यहाँ पे लिख दी, आप इसे पढ़ सकते हैं और फिर मैच कर सकते हैं उसके अकॉर्डिंग। आगे बढ़ते हैं, आपसे पूछा गया है कि मिडिवल इंडिया में जो फनम वर्ड है, फनम, इसका क्या मतलब था? Okay, clothing, coins, ornament, weapons, तो ये मैंने आंसर लगा दिया यहाँ पे कॉइन्स है। अब ये इस क्वेश्चन का सोर्स क्या है? एक्चुअली ये क्वेश्चन भी काफ़ी डिफिकल्ट है, रेगुलर बुक्स पे नहीं देखने को मिलता है, बट अगर आप यहाँ पढ़ेंगे, ये लूसेंट की बुक है, लूसेंट की बुक में मेंशन्ड है कि विजयनगर रूलर जो हैं वो गोल्ड कॉइन को इशू करते थे, उन गोल्ड कॉइन्स को वरह कहा जाता था या फिर पैगोडाज। परता जो है वो हाफ वरह, यानी वन वरह हो गई एक कॉइन, अब इसकी इसके हाफ कर देने पे बनता था पलटा। अब इस पलटा का वन टेंथ हिस्सा, यानी बहुत ही छोटी इकाई मानी जाएगी, उसका वन टेंथ हिस्सा फणम कहलाता था। आगे बोला गया है कि सारे गोल्ड मिक्स विथ एलोय, यानी सोने से निर्मित सिक्के होते थे और भी अन्य मिश्र धातुओं को मिलाया जाता था। तार एक सिल्वर कॉइन माना जाता था और जीतल एक कॉपर कॉइन था। अब इतनी डिटेलिंग जो पढ़ के गया होगा वही, अदरवाइज इस तरह के सवाल करना तो काफ़ी डिफिकल्ट होता है। आगे देखते हैं, आगे में आपसे सेम प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं कि हिस्टोरिकल पर्सन दिया गया है और वो किस चीज़ के लिए फेमस माने जाते हैं, जैसे Aryadev Jain scholar, Dignaga Buddhist scholar, Nath Muni Vaishnav scholar. तो आर्यदेव जो है वो बुद्धिस्ट स्कॉलर थे, बाकी दोनों सही है, सेकेंड और थर्ड। तो इस क्वेश्चन का तो मुझे अभी तक कोई खास सोर्स मिला नहीं है, बट यहाँ पे मैंने अगेन पूनम दलाल दहिया मैम की जो बुक है उसका स्क्रीनशॉट लगाया है। इसमें आप यहाँ पढ़ सकते हैं कि दिन्नाग या दिग्नाग के बारे में बताया गया है। यहाँ पे लिखा गया है कि जो लास्ट माइटी इंटेलेक्चुअल थे फिफ्थ सेंचुरी के, जो फाउंडर ऑफ बुद्धिस्ट लॉजिक भी माने जाते हैं। तो यहाँ पे आपको हेल्प मिल सकती थी ऑप्शन एलिमिनेट, अच्छा ऑप्शन तो आप, हाँ कुछ ऑप्शन तो एलिमिनेट कर सकते थे डेफिनेटली यहाँ से देखने के बाद। तो फर्स्ट जो है वो आर्यदेव जो है वो बुद्धिस्ट स्कॉलर थे और बाकी सेकंड और थर्ड सही है। तो यानी यहाँ पे जो आंसर बनता है option C, only two pairs are correct. Next question, with reference to Indian history consider the following text. Neti Prakaran, Parisishta Parvan, Avadana Shatak और चौथा है त्रिषष्टि लक्षण महापुराण। ओके, ये काफ़ी डिफिकल्ट बुक्स के नाम लग रहे हैं और ये चीज़ें जल्दी से पढ़ने को नहीं मिलती हैं। बट अगर आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि which of the following are Jain text, कौन कौन सी जो है वो जैन धर्म की किताबें मानी जाती हैं।
अगेन मैंने पूनम मैम की बुक लगाई है, यहाँ पे आप पढ़िए, लिखा गया है कि नेति प्रकरण, विशुद्धि मग्गा, निदान कथा, दीपवंसा और महावंसा, महावस्तु, त्रिपिटक, ये जो मैंने किताबों के नाम लिए ये सारे बुद्धिस्ट फेमस बुक्स थे। अब अगर आप इसे पढ़ के ध्यान रख पाते कि जो नेति प्रकरण बुक है वो बुद्धिस्ट बुक है, आपसे तो यहाँ पे जैन बुक पूछी गई है, तो बुद्धिस्ट बुक को आप ऑप्शन से एलिमिनेट कर देंगे, यानी ऑप्शन वन जो है वो यहाँ से एलिमिनेट हो जाता है और ऑप्शन वन आपको ए, सी और डी तीनों में देखने को मिल रहे थे, तो आपका ऑप्शन बी बच गया था इसके अकॉर्डिंग। या अगर आपको ये नहीं भी पता हो तो क्या कोई और टेक्निक यहाँ पे लग रही थी? आई don't think इसके अलावा फिर ये इस क्वेश्चन को करना पॉसिबल होता। ऑप्शन एलिमिनेशन टेक्निक ही सबसे बेस्ट थी इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगेन जो फेमस ट्रेंड देखने को मिलता है UPSC में हमेशा ही, मेडिवल इंडिया और एंशिएंट इंडिया के कुछ की टर्म्स पूछे जाते हैं। आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि भारतीय इतिहास के संदर्भ में कुलह दरण का क्या मतलब है। तो कुलह दरण क्या अरब मर्चेंट्स को कहा जाता था, क्या कलंदर को कहा जाता था, क्या कैलीग्राफिस्ट होते थे? कैलीग्राफिस्ट मतलब जिनको हस्तलेखन की कला में जो निपुण होते हैं। और चौथा दिया गया था सैयद। अगेन इस क्वेश्चन का सोर्स सबसे पहले देखते हैं, फिर आंसर पे डिस्कशन करेंगे। ये I think BD Mahajan, yes ये काफ़ी पुरानी एनसीईआरटी आती थी, उसके अंदर ये बीडी महाजन की बुक में दिया गया था कि जो सैयद हैं वो अपने सर पे एक पॉइंटेड कैप पहनते थे जिन्हें कुलह कहा जाता था, और जो इस तरह के कैप को धारण करते थे उन्हें कुलह दरन के नाम से जाना जाता था। इसके अलावा जो रेगुलर बुक्स हैं क्या उसमें था? नहीं, ये क्वेश्चन तो मुझे देखने को नहीं मिला, बट इसी बुक में मैंने ये इस क्वेश्चन को देखा। सैयद डायनेस्टी के बारे में थोड़ा जान लीजिए। 1414 में इसकी स्टेब्लिशमेंट खिज्र खान ने की थी, और आप देख सकते हैं मात्र सात सालों तक मेडिवल इंडिया की ये डायनेस्टी रही जो कि दिल्ली में रूल कर रही थी। खिज्र खान ने टाइट, सुल्तान का टाइटल नहीं लिया और इसकी डेथ टॉम्ब आप पढ़ सकते हो, और इसके सक्सेसर जो थे वो मुबारक शाह थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे आपसे पूछा गया है भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला ऑप्शन है the first Mongol invasion of India happened during the reign of Jalaluddin Khilji. Bharat में पहला मंगोल आक्रमण जलालुद्दीन खिलजी के टाइम पे देखने को मिला। दूसरा आपसे पूछा जा रहा है during the reign of Alauddin Khilji one Mongol assault marched up to Delhi and besieged the city. यानी अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे एक मंगोल आक्रमण देखने को मिला दिल्ली में और इसने शहर को लूटा। तीसरा ऑप्शन दिया गया है मोहम्मद बिन तुगलक ने टेम्पोररली यानी कुछ समय के लिए नॉर्थ वेस्ट में अपने किंगडम को मंगोल के हाथों में खो दिया। कौन से कथन सही हैं? अगेन ये क्वेश्चन मेडिवल इंडिया का है और यहाँ पे आप पढ़िए, लिखा जा रहा है कि सबसे पहला जो मंगोल आक्रमण, वन सेकेंड, यस, सबसे पहला जो मंगोल है, मंगोल जो है वो इल्तुतमिश के शासनकाल में आक्रमण करने के लिए पहुंचे थे। यद्यपि वो फ्रंटियर तक नहीं पहुंचे, बट इससे क्या हुआ कि जो अल्तमास, जिसे वो, जो फ्यूजिटिव था, भगोड़ा था वहां से, वो चंगेज खान उसको चेज करके आ रहा था और यही भारत के अंदर पहला मंगोल का आक्रमण माना जाता है। ये आपने जरूर पढ़ा होगा, पिछले साल भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आया था, मैं आपको दिखाऊंगा वो क्वेश्चन कैसे रिलेटेड था। बट आप जब भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालाइज करते हो तो मेक श्योर करें कि ऑप्शन में जो जो चीज़ें दी गई हैं उन्हें आप अच्छे से ज़रूर पढ़ें और उन पे थोड़ी डिटेलिंग जरूरी होती है। आगे आप पढ़ सकते हैं कि जलालुद्दीन जो है, जो ख्वारिज्म का राजा था, ये दूसरा जलालुद्दीन है, ये जलालुद्दीन खिलजी नहीं है, और नसीरुद्दीन कुबाचा जो कि मुल्तान का राजा था, इसने काफ़ी लॉसेस देखने को मिली। और नसीरुद्दीन कुबाचा जो कि अल्तमास का दुश्मन था, उसने weakened, he was weakened by the defeat given to him by the Khwarizm. Khwarizm के राजा ने उसे हराया और इल्तुतमिश के लिए उसे सबड्यू करना आसान हो गया। ओके, तो पहला मंगोल आक्रमण क्या जलालुद्दीन खिलजी के टाइम पे हुआ? बिल्कुल नहीं। किसके टाइम पे हुआ? चंगेज खान के टाइम पे। आपसे करेक्ट पूछा गया था तो फर्स्ट ऑप्शन तो यहाँ पे कट गया, यानी ऑप्शन बी और डी अभी भी आपके पास है। आगे बढ़ते हैं, आगे आपसे ये बोला जा रहा है, yes, during the reign of Alauddin Khilji one Mongol assault. Yes, तो अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे एक मंगोल असोल्ट हुआ था या नहीं, ये पूछा जा रहा है। अब आप यहाँ पढ़िए, अलाउद्दीन जब राजपूताना कैंपेन के लिए गए थे तो दिल्ली में जब वो एडवांस प्रोसीड कर रहे थे तो वहां पे एक मंगोल आक्रमण 1303 ईस्वी में देखने को मिला। अगेन ये एनसीईआरटी ही है, मैं आपको रेफरेंस बता दूंगा किस बुक से मैंने लिया है। और इस ये दिल्ली पे आगे बढ़े और शहर को लूटा लूटा गया बहुत भयंकर तरीके से। तो मतलब ये हुआ जब अलाउद्दीन खिलजी राजपूताना कैंपेन में निकले थे तो उस टाइम पे ये आक्रमण देखने को मिला और thereupon the Mongol lost nerve, lifted the siege of Delhi and retired from India without waiting for measuring swords with Alauddin. यानी अलाउद्दीन से बिना युद्ध किए ही वो लोग वापस अपने मंगोल अपने वापस रिट्रीट कर गए। ओके, तो या बिल्कुल सही कथन है ये सेकंड वाला, अलाउद्दीन के खिलजी के टाइम पे मंगोल आक्रमण हुए थे, यानी ऑप्शन टू बी सही है। क्या तीसरा गलत है? Mohammad bin Tughlaq temporarily lost, yes तीसरा बिल्कुल गलत है, यहाँ ऐसा कोई लॉस्ट देखने को नहीं मिला था। हाँ, शाहजहां के टाइम पे कंधार पे लॉसेस देखने को मिली थी, वो भी UPSC का ही एक आ, पूछा गया सवाल है, वो मैं डिस्कस करूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। निम्नलिखित जोड़ियों पर आपको विचार करना है और ये जो हमेशा से फेवरेट क्वेश्चन चला आ रहा है UPSC का, उसी ट्रेंड को कंटिन्यू किया गया है, बस ऑप्शंस हार्ड कर दिए गए हैं। धौली ओडिशा, एरागुड्डी आंध्र प्रदेश, जौगोड़ा मध्य प्रदेश, कालसी कर्नाटक। धौली सबको पता होगा, धौली बहुत ही फेमस अशोकन साइट है जो ओडिशा में देखने को मिलती है। येरागुड्डी या फिर एरागुड्डी आंध्र प्रदेश में, ये भी सही है। जौगोड़ा या फिर जादूगोड़ा, ये अभी वर्तमान नाम जादूगोड़ा, बट इसे पहले जौगोड़ा कहा जाता था, ये भी ओडिशा के अंदर है। ये जौगोड़ा अपने माइंस के लिए काफ़ी फेमस है। और कालसी क्या कर्नाटक में है?
नहीं। आप इस मैप को पहले देखिए, पहले मैं बता दे रहा हूँ सोर्स अगेन ये स-, अ, मैंने लिया है अरिहंत की जो बुक आती है उससे लिया, हालांकि ये लूसेंट पे भी मेंशन है। कालसी देहरादून के पास, यानी देहरादून उत्तराखंड के पास, गिरनार गुजरात, येरागुड्डी आंध्र प्रदेश, मानसेहरा पाकिस्तान में है, सोपरा बॉम्बे के पास, और धोली और जोगोड़ा उड़ीसा में, और शाहबाजगढ़ी पाकिस्तान में। लगता है यहीं से डायरेक्ट सवाल बना लिया गया है। मैप को देखते हैं क्योंकि ये चीज़ें मैप से समझना ज़्यादा आसान होता है। मानसेहरा, शाहबाजगढ़ी, कांधार, ये तीनों भारत से बाहर आपको देखने को मिलेंगे। मानसेहरा, शाहबाजगढ़ी और कांधार, कांधार पाकिस्तान में है। कालसी यहाँ पे आप पढ़ लीजिए, सबसे फर्स्ट वाला पोर्शन में ही आपको देखने को मिलता है। गिरनार गुजरात में, और सन्नथी यहाँ पे तेलंगाना वाले पोर्शन में, अमरावती और जोगोड़ा, जोगोड़ा और धोली तो उड़ीसा में, अमरावती और येरागुड्डी आंध्र प्रदेश में है। तो यहाँ से आप समझ गए होंगे कि कितने स्टेटमेंट सही थे। तो यहाँ पे कालसी क्या कर्नाटक में है? नहीं, हमने देखा कालसी कहाँ पे है, उत्तराखंड में। तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। तो आपके दो पेयर सही देखने को मिल रहे हैं, ऑप्शन सी इसका सही है। नेक्स्ट, क्या ये एनसीईआरटी में था? बिल्कुल था। एनसीईआरटी में जो बेसिक एनसीईआरटी जो होती है वहाँ पे आपको मौर्यन एम्पायर के मैप देखने को मिलेंगे। और इस मैप को अगर आपने ध्यान से देखा होगा, कालसी, टोपरा, जितने भी जो major rock rock cut science, rock cut वाली जो अशोकन साइट्स है वो आपको मेंशन मिल जाएंगी। आगे बढ़ते हैं। ओके, तो इतने ही क्वेश्चन पूछे गए थे इस सेट में। मैंने मेडिवल इंडिया और एंशिएंट इंडिया के ही सवाल लिए हैं, बट हिस्ट्री के जो मॉडर्न मॉडर्न हिस्ट्री से जो सवाल आए हैं prelims के अंदर, उन्हें भी हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू.